कैसे हो सभी प्यारे प्यारे छात्रों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। मैं हूं आयुष चौहान और KVS PRT के रिजल्ट को जैसा कि मैंने दो तीन दिन पहले ही बताया था कि अब इसमें पंगा आएगा। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है बीएड को लेकर अभी तक नहीं आया है। कुछ छात्रों ने एक पिटीशन दाखिल किया था जिसमें पिटीशनर थे विशांत सिंह या विकास, कुछ ऐसा नाम था, महेचा शायद सरनेम था। तो वो एक पिटीशन लगाया गया था जिसमें कहा गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि जुलाई के थर्ड वीक में करेंगे। अब वो फैसला देंगे, चर्चा करेंगे, बहस होगी, ये बिल्कुल क्लियर नहीं किया है। लेकिन केस जो पहले से चलता आ रहा था उस केस में फैसला सुरक्षित रखा हुआ है सुप्रीम कोर्ट ने। तो मुझे उम्मीद है कि वो शायद यही कह रहे हो कि जुलाई के थर्ड वीक में फैसले को सुना देंगे। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। होता क्या है उस जानकारी को लेकर कमिश्नर साहब को एक मेल या लेटर लिखा जाता है जिसका रिप्लाई आता है। ये लिखा जाता है कि ऐसे ऐसे बीएड वालों को प्राइमरी में लेना है नहीं लेना, उस पर संशय है, तो उसको लेकर KVS PRT के रिजल्ट में क्या एहतियात बरत रहा है। तो सीबीएसई जो इसकी रिक्रूटिंग एजेंसी है उसने कहा है कि हमने दो लिस्ट तैयार कर रखी है, एक में बीएड डिग्री होल्डर्स को इंक्लूड किया है और एक लिस्ट जिसमें बीएड डिग्री होल्डर्स नहीं है। As per rules and instruction received from MOE, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से जो रूल और इंस्ट्रक्शन हमें मिले थे उस हिसाब से हम रिजल्ट को पब्लिश कर देंगे। अब इसमें बीएड इंक्लूड करके ही मेरे हिसाब से पब्लिश करेंगे, लेकिन ये जो दूसरी लिस्ट बनाई है अगर मान लिया पब्लिश कर दिया और बाद में बीएड वालों को हटा दिया तो लॉजिक समझ नहीं आ रहा दो लिस्ट बनाने का। मुझे दो लिस्ट आप अगर आप बना के बैठे मतलब आप फैसले का इंतजार कर रहे हैं। अदरवाइज एक बड़ी लिस्ट होनी चाहिए जिसमें अगर कल को बीएड डिग्री धारक बाहर भी होते हैं, मान लिया मैं सत्तर स्टूडेंट का इंटरव्यू ले रहा था तो सौ का ले लेंगे एक ही बारी में, और कल को अगर वो बच्चे बाहर होते हैं तो रिजल्ट भी बनाना होता है और वेटिंग लिस्ट भी बनानी होती है, क्योंकि कुछ बच्चे जॉब ज्वाइन करते नहीं है, तो उसी से वो दोनों चीजें हो जाए। तो एक बड़ी लिस्ट होनी चाहिए इंस्टेड ऑफ दो लिस्ट। ये दो लिस्ट बोल के अब ये इस चीज को प्रॉब्लम में डाल रहे हैं। अब इसमें मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ही क्या कहेगी? तो अगर रिजल्ट जल्द आता है तो बीएड वाले जो है निश्चिंत रहे, बीएड डिग्री होल्डर्स वाली लिस्ट ही आएगी। अगर लेट आता है तो ऑब्वियस सी बात है वो लेट किया जाएगा उस फैसले के इंतजार में जो सुप्रीम कोर्ट देगा। तो बाय बाय, टेक केयर। कोई और अगर आपको लगे कंफ्यूजन वगैरह है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। अभी के लिए इतनी जानकारी, क्लैरिटी कुछ नहीं है। जहां तक उम्मीद है कि रिजल्ट जल्द जल्द जारी किया जाएगा और उसमें बीएड डिग्री धारकों को शामिल किया जाएगा। अगर ऐसा नहीं होता है तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करेंगे, और जिसमें अभी लगभग दो महीने लगेंगे क्योंकि मई का बीच चल रहा है और जुलाई के मिड में जाके ये चीज होगी। Bye bye, take care. Video पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और टाइमली इंफॉर्मेशन देखते रहिए। इंटरव्यू की कुछ और वीडियोस अभी हम डाल रहे हैं, एक बहुत ही प्यारे स्टूडेंट का इंटरव्यू जल्द आने वाला है चैनल पे, उसे जरूर देखिएगा, वो परफेक्ट इंटरव्यू था मेरी नजरों में। Bye bye, take care.